इस समय हम समुद्र के सतह से ऊपर चार हज़ार चार सौ उनतीस फीट इन सातपुड़ा की हसी वादियों में ठंडी ठंडी हवा का लुत्फ उठा रहे हैं। और घूमते घूमते हमें यहाँ पे ऐसा पौधा मिला है जो आयुर्वेद आयुर्वेद का पूरा भंडार ही माना जाता है। हम इसे हिंदी में Amaltas का पेड़ कहते हैं और इंग्लिश में Golden shower tree. और इसका एक यूनिक नेम है जो उसे सभी नामों से अलग करता है, वो है indian rain indicator. जी हाँ, क्योंकि अप्रैल में महीने में इसको जब पीले पीले फ्लावर आना शुरू होते हैं तो फ्लावर आने के फोर्टी डेज़ बाद इंडिया में यहाँ पे satpuda tiger reserve में बारिश आना शुरू हो जाती है, इसलिए इसे इंडियन प्लांट इंडिकेटर के नाम से भी जाना जाता है। Amaltas का जो पेड़ है इसमें बड़ी बड़ी आपको फलियां दिख रही होंगी, ये फलियां में बीज होती है और यही बीज हमारी आयुर्वेद में कारगर मानी जा रही है। बहुत सारी पेट की समस्या है, कब्ज़ है, इसमें बहुत ही कारगर मानी जाती है। अप्रैल या मई के महीने में इसे पीले पीले फ्लावर आना स्टार्ट हो जाते हैं, जो आप पिक्चर में देख रहे होंगे। ये शावर की तरह दिखती है, इसे इसलिए Golden shower tree भी कहते हैं। और ये प्यारे प्यारे फूल जल्दी जल्दी फलियों में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसके जो पीले फूल होते हैं हम इन्हें पीसकर पित्त या कफ का अच्छे से निवारण भी कर सकते हैं। इन फलियों में जो चिपचिपा रस होता है वो गर्भवती महिला, कमज़ोर पुरुष आदि इनको देकर बहुत सारी बीमारियों का निवारण होता है। प्राइमरी स्टेज में फलियां ग्रीन, डार्क ग्रीन कलर की दिखती है, लेकिन जब ये पक जाती है तब बेलन के आकार की ब्राउनिश हो जाती है और इनमें बीज पकने लगते हैं। ये देखिए बीज, ये बीज को कूटकर हम बहुत सारी दवाइयों में इसका इस्तेमाल करते हैं। और सारी रोचक जानकारी के लिए हमें लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.